नमस्कार, सुबह ग्यारह बजे में आज की बड़ी खबर आ रही है Karnataka से। Karnataka में Congress के सबसे बड़े संकट मोचक और Kumaraswamy सरकार के जल संसाधन और मेडिकल एजुकेशन मंत्री डीके शिवकुमार पर बड़ी आफत आ गई है। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने डीके शिवकुमार और उनके तीन सहयोगियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। ये इस वक्त की बड़ी खबर है और ये किस तरह से डीके शिवकुमार और Congress पार्टी के लिए, Karnataka सरकार के लिए मुसीबत का सबब हो सकता है, जानने के लिए सीधे आपको न्यूज रूम लेकर के चलते हैं। मेरी सहयोगी अमांद्रा वहां मौजूद है और उनके साथ जांच एजेंसियों पर पैनी नजर रखने वाले हमारे संवाददाता ओम प्रकाश तिवारी।
जी नेहा, जैसा कि आपने बताया, Karnataka में Congress के मंत्री डीके शिवकुमार और वो ही नहीं उनके तीन और सहयोगियों के खिलाफ ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर मामला दर्ज किया है। किस तरह उनकी मुश्किलें अब बढ़ने जा रही हैं, जानने के लिए हम बात करेंगे ओम प्रकाश तिवारी से। ओम प्रकाश, पूरा मामला क्या है और क्या कुछ कहा गया है एफ आई आर?
देखिए अमंत्रा, डीके शिवकुमार के अलावा अंजनैया हनुमंता हैं जो इस समय Karnataka भवन में सहायक लाइजन अधिकारी हैं, यानी कि वो Karnataka गवर्नमेंट के ही अधिकारी हैं। उनका नाम इस एफ आई आर में है। Karnataka गवर्नमेंट के एक रिटायर्ड अधिकारी राजेंद्र एन का नाम इसमें शामिल है। इसके अलावा एक उद्योगपति का इस मामले में नाम शामिल है। ईडी ने चार लोगों के खिलाफ अपनी F I R, P M L A की जो एफ I R उसमें चार लोगों के नाम दर्ज किए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि दिल्ली के फ्लैटों से, जो सफदरजंग एंक्लेव इलाके में फ्लैट हैं, वहाँ से आठ करोड़ रुपये से ज़्यादा का ज़्यादा पैसा इनकम टैक्स ने बरामद किया था। और इस मामले में अंजनैया हनुमंता जो कि Karnataka सरकार के अधिकारी हैं, उन्होंने अपने डिस्क्लोजर में ये कहा कि सारा का सारा पैसा डीके शिवकुमार का है, हवाला के जरिए ये पैसा यहाँ पर आता था या कोई शख्स उनको यहाँ पर ला के पैसा दे देता था और ये पैसा वो डीके शिवकुमार के कहने पर ही इधर उधर बांटते थे। महत्वपूर्ण बात यह है कि बयान देने वाला एक सरकारी अधिकारी है जो Karnataka में इस समय Congress की सरकार है और Congress की सरकार के ही एक अधिकारी ने बयान दिया है। फिलहाल ईडी ने इसमें मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है और जो खुलासे हुए हैं उनके आधार पर कई बड़े लोगों से पूछताछ भी हो सकती है।
जी ओम प्रकाश, अब आगे क्या कार्रवाई हो सकती है और आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि मामला कितना पुराना है, क्योंकि डीके शिवकुमार जो हैं वो बहुत अहम भूमिका में रहे हैं Karnataka में Congress के लिए, उनके संकट मोचक माने जाते हैं। चाहे गुजरात में अहमद पटेल की राज्यसभा सीट का वक्त हो जब उन्होंने चवालीस Congress विधायकों को शरण दी थी, या फिर जब Karnataka में विधानसभा चुनाव हुए हों तो। लेकिन ओम प्रकाश ने जैसे मैं बताया नेहा कि अब डीके शिवकुमार और उनके तीन सहयोगियों की मुश्किलें निश्चित तौर पर बढ़ने वाली हैं।
जी बिल्कुल, और देखिए ये इस वजह से है क्योंकि ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में मामला दर्ज कर लिया है डीके कुमार और उनके तीन सहयोगियों पर। Karnataka भवन के सहायक लिएज़ॉन अधिकारी अंजनैया हनुमंता और पूर्व अधिकारी राजेंद्रन पर भी एफ I R दर्ज हुई है। देखिए डीके शिवकुमार कौन है? Karnataka में Congress के बड़े नेता हैं। जब जब Congress फंसी है, मुसीबत में आई है, डीके शिवकुमार ने साथ दिया है। Karnataka के जल संसाधन और मेडिकल एजुकेशन मंत्री हैं डीके शिवकुमार। Congress के सात बार विधायक रह चुके हैं, यानी काफी बड़ा कद है इनका। सिद्धारमैया सरकार में भी मंत्री रह चुके हैं और जिस समय फंस रही थी चुनाव बाद Karnataka में सरकार, Congress पार्टी की बड़ी भूमिका इन्होंने निभाई थी। Kumaraswamy सरकार बनाने में शिवकुमार की बड़ी भूमिका थी, जहां इन्हीं के रिजॉर्ट में Congress JDS विधायकों को एकजुट करके रखा गया था। विधानसभा में हाथ पकड़कर कई विधायकों को लाए थे ये और कहा तब गया था कि लंच आवर में भी अपनी सीट से उठने नहीं दिया था इन्होंने। डीके शिवकुमार के बारे में हम आपको बता रहे हैं, सिद्धरामैया सरकार में भ्रष्टाचार के आरोप इन पर लगे थे और अब एक बार फिर ये मुसीबत में है। अवैध खनन के आरोप उस दौरान लगे थे जब Congress पार्टी की सिद्धरामैया की Karnataka में सरकार थी। शिवकुमार पर टैक्स चोरी के भी आरोप लगे और अब ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के मामले पर उन पर केस दर्ज कर लिया है। उनके भाई पर छियासठ एकड़ जमीन कब्जाने का आरोप लगा हुआ है। हम सीधे रुख करना चाहेंगे ABP news संवाददाता पिंकी राजपुरोहित का आज की इस बड़ी खबर पर। पिंकी, ये बताइए, डीके शिवकुमार पर जिस तरह से ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के तहत केस दर्ज कर लिया है, उसके आरोपों को लेकर कितना बड़ा झटका ये जो सरकार चल रही है JDS और Congress की Karnataka में उसके लिए, और खुद डीके शिवकुमार कितनी बड़ी मुसीबत में?
देखिए बिल्कुल ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा झटका जरूर है Congress के लिए भी और साथ ही JDS के लिए भी, क्योंकि जिस तरह से दोनों ही इस वक्त सरकार चला रहे हैं, हालांकि इस पूरे मामले में आप बीजेपी को जो है फायदा जरूर पहुंचेगा, इस मुद्दे को वे हाथ से नहीं गंवाएंगे। लेकिन जहां तक बात डीके
जी माफ कीजिएगा पिंकी, मुझे आपको रोकना पड़ेगा। इस बड़ी खबर पर आप नजर बनाए रखिए।
ये है abp news, आपको रखे आगे।